जैन मातादी दोस्तों मैं अपने यूट्यूब चैनल टेस्ट और फीपी में आपका फिर से स्वागत करती हूँ आज मैं आपको चाय का मसाला बनाने की विदी बताऊंगी कैसे बनाना है आपको जिससे आपकी चाय में दो गुना टेस्ट और बढ़ जाएगा तो सबसे पहल 10 ग्राम सोट ले लिए पिसी हुई 10 ग्राम काली मिर्च 10 ग्राम हरी लाइची छोटी और ये चार-पांच मैंने दाल चीनी की इस्टिक ले लिए एक जाय फल 10 बारा लॉंग एक चंबस सौफ और 10 पंद्रा ये तुलसी की पत्या ले लिए तो सिस्टिक और भी अच्छी आएगी तो हम बताते हैं आपको कैसे बनाना है मैंने गैस पर फ्राइपिन गरम कर लिया एक मिनिट के लिए फुल गैस पर हम गैस सिम कर देते हैं और ये मसाले भून लेते हैं ये सौफ डाल दी है एक मिनिट इसको चलाएंगी सिम आच पर कर दें गैस हमने बंद कर दिये तो ये लाश में ये सौट रहे गई अब फ्राइपिन मारा गरम है तो सौट डाल देते हैं इसको भी एक मिट चला देंगे इस सारे मसाले देखे हमने इस तरह से एक मिट भूं लिये थी सिम आच पर और ये गैस बंद करने के बाद हमने सौट और तुलसी की पत्ती भी डाल दी ती इसमें तो इसमें इस सारे मसाले डाल देते हैं और जब बिलकुल ठंडे हो जाएंगे फिर इनको हम पीस लेंगे अश्यों देखे मारे मसाला को ठंडा हुगा था उसके बाद हमने इसको मिक्सी में महीं पीच लिया है इस तरह से देखे इस चाय का मसाला हमारा बनके तयार है जब आप चैय बनाएं अगर दो कब तो भी ना भूलें मिलता है अपली रेस्पी के साथ धन्दबाद